टीकमगड में करोडों रुपैसे बनाए गई परिवहन कार्याले की बिल्डिंग अधिकारियों की अंदेखी की चलते कच्रे के धेर में तबदील होती जा रही है जनता के टेक्स के पैसे से बनी इस बिल्डिंग की सुध लेने वाला अब कोई नहीं है परिवहन अधिकारी सिर्फ कार्याले आते हैं और चले जाते हैं इनको ना तो यहां की साफसफाई से मतलब है ना ही मेंटिनेंसे अधिकारियों की लापरवाही की चलते पियम मोदी के सच्छता अभियान की धज्जियां उड़ाई जा रही है मैस दो साल पहने राज परिवहन विवहाग की लगभग देड़ करोड रुपे की लागत से बने बिल्डिंग की हालत अब देखने लायक नहीं बची है परिवहन अधिकारियों और गरमचारियों की लापरवाही की चलते बिल्डिंग कच्रे के धेर में बदलती जा रही है परिवाहन विभाग उदासींता और दलाली के चलते अधिकारियों ने इस आलिशान बिंदिंग में कभी जाड़ू लगवाना भी उचित नहीं समझा आलिशान इमारत का ऐसा कोई हिस्सा नहीं जहां पर गुट के पान की पीके ना पड़ी हो तूटी हुई महंगी चेयर हॉल में चल रहे अनावश्यक पंखे इस बात का जीता जाता प्रमाण है कि यह आलिशान परिवाहन विभाग का ओफिस दलाली का डाबन गया है और इसकी साफ सफाई में अधिकारियों को कोई सरुकार नहीं है जब इस स्थम्मंद में परिवाहन अधिकारी कुमावत से बात की गई तो वे अलगी अंदास में नज़र आए उन्होंने कहा मैं अभी मीटिंग में हूँ अधिकारी सवालों के जवावों से बचते नज़र आया अधिकारियों की उदासी इंता और नापरवाही के चलते भारत को सच्छ बनाने का सपना सिर्फ सपना ही रह जाएगा आप देख रहे हैं दखल न्यूज